नमस्कार, आज सभी का मेरे किचन में स्वागत है। आज हम लेकर आए हैं gondh ke laddu. स्वाद और सेहत से भरपूर आज बनाने जा रहे हैं गोंद के लड्डू और देखते हैं कि यह हम कैसे बना सकते हैं। तो इसके लिए हम सबसे पहले गोंद लेंगे। तो गोंद को आपको अच्छे से साफ़ कर लेना है, जिससे कि कोई कंकड़ वगैरह इसमें ना हो। यह कुछ नट्स लिए हैं हमने, काजू और बादाम, जिन्हें हाफ हाफ करके काटा हुआ है। घी है, 500 ग्राम घी लिया है। पैन में हमने दो बड़े चम्मच घी के डाले हैं। घी जब अच्छे से पिघल गया तो इसमें गोंद डालेंगे। गैस की फ्लेम को एकदम कम रखेंगे और इसे लगातार चलाते रहेंगे। तो देखिए इस तरीके से यह गोंद है, ये एकदम फूल जाएगा। और इसको चेक करने का सबसे आसान तरीका होता है कि आप हाथ से इसको दबा कर रखेंगे ना बीच में, तो एकदम से ये क्या है, क्रिस्पी वाली आवाज़ आती है इसमें, तो समझ जाना चाहिए कि गोंद फूल चुका है। इसी तरीके से बचा हुआ गोंद भी हम डाल देंगे और इसे घी में ही फ्राई करना है। यह भी अच्छे से फूल चुके हैं, इसे भी प्लेट में निकाल देते हैं। अब एक चम्मच और घी का डालते हैं और घी जब अच्छे से पिघल जाएगा तब हम इसमें नट्स डाल देंगे। इन्हें भी हल्का सा फ्राई कर लेते हैं, रोस्ट कर लेते हैं इनको। गैस की फ्लेम को कम ही रखेंगे। रोस्ट हो चुके हैं ये, निकाल लेते हैं। अब इसी में हम बाकी बचा हुआ पूरा घी डाल देंगे। घी डालने के बाद में हमें इसे पिघलाना है घी को। घी अच्छे से पिघल गया है। अब हमने इसमें आटा डाल दिया है। आटा हमने इसमें 750 ग्राम लिया है, यानी 750 ग्राम आटा है। मिक्स करना है आटे को। स्टार्टिंग में काम थोड़ा टफ लगता है, पर धीरे धीरे इसे हमें मिक्स करना है। गैस की फ्लेम को कम ही रखेंगे। अगर आप गैस की फ्लेम को तेज़ कर देंगे तो आटा जल जाएगा और भुना नहीं जाएगा और नीचे से जलने लग जाएगा। तो इसमें हमें यही ध्यान रखना है कि इसमें टाइम तो लगेगा ही, पर जो लड्डू बनकर तैयार होंगे ना वो बड़े ही टेस्टी होंगे। तो कम गैस पर हमें इसी तरीके से इसे आटे को सेकना है, इसकी सिकाई करनी है। इसी तरीके से हमें इसे बीच-बीच में लगातार चलाते रहना है।
जब तक कि आटा पूरा सुनहरा नहीं हो जाता, अच्छे से इसकी सिकाई नहीं हो जाती, तो कम गैस पर जब तक आटा सिकता है तब तक गोंद को हम बारीक पीस लेते हैं, क्योंकि बच्चे क्या है बीच बीच में जब लड्डू में गोंद आएंगे तो वो पसंद नहीं करते, तो इसीलिए क्या है मैंने सोचा इसका पाउडर बना लेते हैं, फिर वह आटे में ऐड करेंगे। तो ये देखिए पूरा पाउडर बन चुका है, ज़्यादा भी नहीं पीसा है, बस दरदरा सा पीस लिया है, ज़रा सा चला कर फिर छोड़ देना है। और इसी तरीके से बाकी जो गोंद बच गया है उसको भी हम जार में डालकर पीस लेंगे, या आप चाहें तो इस तरीके से साबुत गोंद का भी इस्तेमाल लड्डू बनाने में कर सकते हैं, या फिर आप बेलन लेकर उससे भी थोड़ा सा इसे क्रश कर सकते हैं। तो गोंद का पाउडर भी बनकर तैयार हो चुका है। अभी बीच में हम देखते हैं, तो ये देखिए अभी आटा क्या एकदम से खिला खिला लग रहा है, तो थोड़ा थोड़ी सिकाई होनी स्टार्ट हो चुकी है, पर अभी भी टाइम लगेगा इसमें, काफ़ी टाइम लगने वाला है, कम से कम एक घंटा तो आराम से लगेगा, आप ये मान लीजिए। तो ये बिल्कुल भी जल्दी का काम नहीं है, धीमी गैस पर हमें इसकी सिकाई करनी है। तो इसे सेकते हुए कम से कम मुझे फोर्टी मिनट्स हो चुके हैं। तो ये देखिए घी थोड़ा थोड़ा ऊपर आना स्टार्ट हो चुका है, पर जो कलर अभी चाहिए ना वो कलर अभी आया नहीं है, पर खुशबू आनी स्टार्ट हो चुकी है। आटा जब सिकता है, जब इसकी सिकाई होती है, तब खुशबू आने लग जाती है। हाँ, ये देखिए लग रहा है ना बिल्कुल कि थोड़ा थोड़ा सिक चुका है और लगभग सिकाई में आ चुका है ये, और एकदम चिकना सा आटा लग रहा है। आ, यह देखिए बिल्कुल मुझे कम से कम इसको सेकते हुए एक घंटे के करीब हो चुका है। देखिए चारों ओर घी भी आ चुका है और आटा सिक चुका है, अच्छे से सिकाई भी हो चुकी है, खुशबू भी अच्छी आ रही है। एक बार इसको क्या करते हैं, पर तेज़ फ्लेम पर इसको फटाफट इसकी सिकाई और कर लेते हैं थोड़ी सी। अब इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं थोड़ा, क्योंकि अभी ये एकदम गरम है, गरम में लड्डू बन नहीं सकते। पर इसे एकदम ठंडा भी नहीं करना है, मतलब हल्का सा यह गर्म होना चाहिए, जिससे कि क्या थोड़े लड्डू होंगे वो बनने में आसानी होगी। आटा तैयार है, गोंद तैयार है, नट्स तैयार है। बस आटा थोड़ा ठंडा हो चुका है, हमने देख लिया है, एकदम गर्म नहीं है। अब हम इसमें गोंद का जो पाउडर हमने तैयार किया है वह डाल देंगे।
अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो धीरे धीरे इसी तरीके से मिलाना है। थोड़ा सा आटा गर्म होना चाहिए, वरना तो क्या है मिलने में दिक्कत आएगी। इसी के साथ हम इसमें नट्स भी मिला देते हैं। तो थोड़े से हम बात के लिए रख देंगे, अभी थोड़े इसमें हम मिला देते हैं। इन्हें भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब चीनी, तो जितना आटा लिया था उससे बस थोड़ी सी ही कम चीनी की मात्रा होगी। तो साढ़े सात सौ ग्राम के करीब आटा था, तो छः सौ ग्राम के लगभग चीनी है। अब चीनी को अच्छे से मिक्स करेंगे और अब लड्डू बनाएंगे। अगर आपको साइज़ का अंदाज़ा नहीं रहता तो इस तरीके से एक बड़ा चम्मच ले लीजिएगा। इस तरीके से उसको लेना है और एक हाथ में, हाथों को पहले अच्छे से साफ़ कर लेना और इस तरीके से गोलाई में लड्डू बनाएंगे। और इसके मेज़रमेंट के लिए इस तरीके का बड़ा चम्मच लेंगे तो क्या है एक बराबर साइज़ के लड्डू बनेंगे। पूरा एक बड़े वाला स्पून लिया है और इस तरीके से एकदम गोल लड्डू बनकर तैयार करनी है। तो फटाफट आटा ठंडा होने से पहले हमें लड्डू तैयार करने हैं। एकदम गोल लड्डू बनकर तैयार है। तो बीच-बीच में ये काजू वगैरह बादाम वगैरह आते रहेंगे। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब के बटन को क्लिक करना ना भूलें। साथ में बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा, जिससे कि जब भी मैं वीडियो डालूंगी तो उसका नोटिफिकेशन आप आसानी से प्राप्त कर लेंगे। लड्डू बनकर एकदम तैयार है। अब इसको थोड़ा सा गार्निश करते हैं। तो गार्निश करने के लिए बचे हुए काजू बादाम है वह वन बाय वन हम सभी लड्डू के ऊपर इस तरीके से थोड़ा सा मामूली सा प्रेस करके रख देंगे।
इन लड्डुओं को आप एयर टाइट कंटेनर में रख सकते हैं या फिर किसी बड़े स्टील के कंटेनर में रखिएगा या कांच के एक बड़े कंटेनर में। तो यह देखिए, स्वाद और सेहत से भरपूर gondh ke laddu बनकर तैयार हैं। अगर यह रेसिपी आपको पसंद आई हो, चैनल अच्छा लगा हो, तो आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।